Hello friends, आज की वीडियो में मैं आप सभी को यूडाइस प्लस के पोर्टल पर स्टूडेंट को किस तरह से प्रमोट कर सकते हैं उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में देने जा रहा हूं। और साथ में मैं आप सभी को 2024 और 25 के प्रोग्रेशन एक्टिविटी को किस तरह से कंप्लीट करेंगे उसकी भी पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो प्लीज़ इस वीडियो के साथ बने रहें, जिससे आपको स्टूडेंट को प्रमोट करने में कोई दिक्कत ना आए और साथ में आप प्रोग्रेशन एक्टिविटी को भी ईजिली से कंप्लीट कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल में यूडाइस प्लस का पोर्टल ओपन करना होगा। ओपन करने पर फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का पेज दिखाई देगा और यहाँ पे आपके सामने लॉगिन फॉर ऑल मॉड्यूल पे क्लिक करना होगा। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे स्टूडेंट मॉड्यूल पे क्लिक करने के साथ यहाँ स्टेट को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद आप गो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आपका जो यहाँ पे यूडाइस कोड होगा वो आपको डालना होगा और पासवर्ड डालना होगा। नेक्स्ट हमारे पास एंटर कैप्चर करना होगा। चलिए हम यहाँ पे कैप्चर डाल लेते हैं। फ्रेंड्स उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करना होगा। जैसे आप लॉगिन करेंगे फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं अटेंशन, यहाँ पे न्यू एक नोटिफिकेशन दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे academic year 2024-25 has started, please initiate any students related task accordingly. यहाँ पे आपको ये अटेंशन दी गई है। तो यहाँ पे आपके सामने करंट एकेडमिक ईयर 2024-25 मेंशन किया गया है और नीचे यहाँ पे जो है स्नैपशॉट जो है 2023 और 24 दिया गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपका जो मॉड्यूल यहाँ पे नीचे साइड पे लिखा भी गया है कि अगर आपके जो 2023 और 24 का जो प्रोग्रेशन एक्टिविटी नहीं कंप्लीट हुई तो आप इसे फिनिश करें, उसके बाद जो है आप 2024 और 25 में जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो है 2023 और 24 का जो हमारे पास प्रोग्रेशन एक्टिविटी है वो कंप्लीट हो चुकी है और इस तरह से आपका भी कंप्लीट होगा। तो हम यहाँ पे करंट एकेडमिक ईयर पे जाएंगे, 2024-25 पे इसे क्लिक करेंगे। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपके पास एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा, इसे आप इसे क्लोज कर लेना। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास स्कूल जो डिटेल है आपके सामने यहाँ पे ग्रेड वाइज दी गई है 2024-25 की। यहाँ पे आपके सामने अभी सारा जीरो दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं कोई भी बच्चा जो है 2023 और 24 का यहाँ पे शिफ्ट नहीं हुआ। तो आप एक किस तरह से शिफ्ट होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सबसे पहले तो जाना होगा प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे, इसे क्लिक कर लेना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे हमने जैसे क्लिक किया आपके पास प्रोग्रेशन मॉड्यूल आ चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू समरी। अगर आप समरी देखना चाहते हो तो अगर आपका हुआ है तो आप यहाँ पे समरी देख सकते हैं। प्रोग्रेशन जो है समरी सेक्शन वाइज देख सकते हैं और फाइनलाइज आपको लास्ट में करना होगा। तो फ्रेंड्स हम देख लेते हैं क्योंकि हमने यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स का किया था। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं टोटल इनरोलमेंट यहाँ पे दी गई है और कंप्लीटेड मैंने अभी 6 यहाँ पे कर लिया और पेंडिंग हमारे 17 है। आप नीचे देख सकते हैं हमारे पास ये भी सारे पेंडिंग शो हो रहे हैं और कुछ स्टूडेंट्स के यहाँ पे हमने किए थे आपको दिखाने के लिए। इस तरह से आपके भी जो डन होंगे। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या होगा इसके लिए, सबसे पहले तो आप प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे जाएंगे और यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे। जैसे गो पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं हमारे पास इस तरह से आपको भी आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको जो अपनी क्लास जो है सिलेक्ट करनी होगी। सबसे पहले जो हायर क्लास होगी आप वो ले लेना, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप जो अगर आप थर्ड वाली क्लास लेते हैं तो वो ऑटोमेटिकली फोर्थ क्लास में बच्चे शो हो जाएंगे। इसलिए लास्ट क्लास अगर लेंगे तो जो जैसे हमारे पास फिफ्थ क्लास है तो हमें सिक्स बच्चे जो हैं वो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो सिक्स में शो होंगे, तो हमें लास्ट क्लास ही लेनी है। तो जैसे हमारे पास लास्ट क्लास आप दिखा देते हैं आपको और सेक्शन यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। नेक्स्ट गो पे गए तो ये हमारे सारे बच्चे जो हैं यहाँ पे इस तरह से हो चुके हैं। आपको हम दूसरी क्लास दिखाते हैं।
यहाँ पे हम फोर्थ क्लास ले लेते हैं और यहाँ पे सेक्शन और गो पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पास इस तरह से आपको भी शो होगा। यहाँ पे सबसे पहला जो दिया गया है प्रोग्रेशन स्टेटस है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। जो भी आपका रीजन होगा यहाँ पे आप डालेंगे। हमारे पास प्रमोटेड विद एग्जामिनेशन है। नेक्स्ट हमारे पास परसेंटेज मार्क्स कितने आए हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पे। इस स्टूडेंट के हमारे पास 72 परसेंट थे। नेक्स्ट हमारे पास कितने डेज आए हैं वो आपको यहाँ पे मेंशन करने होंगे। जैसे हमारे पास इस तरह के स्टूडेंट थे, उन्होंने यहाँ पे जो है स्कूल डेज अटेंड किए इतने। तो नेक्स्ट हमारे पास है स्कूल स्टेटस, आप देख सकते हैं क्या ये सेम स्कूल में पढ़ रहे हैं या लेफ्ट हो चुके हैं। ये बच्चे जो हैं अभी यहीं पढ़ रहे हैं तो इसलिए studying in the same school आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे हम क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो फिफ्थ क्लास शो हो रही है और कौन सा सेक्शन है आपको सेक्शन वाइज देखना होगा। यहाँ पे सेक्शन ए ही थी हमारी और नेक्स्ट यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करेंगे। जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे लिखा गया है स्टूडेंट डिटेल्स अपडेटेड सक्सेसफुली और ओके पे हम क्लिक कर लेंगे। ये बच्चे जो है हमारा डन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से सभी बच्चों को आपको करना होगा। नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पे हम एक बच्चे को वो ले लेते हैं और यहाँ पे आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है सेकंड स्टूडेंट भी ले लिया और यहाँ पे हमने अपडेट कर दिया। जैसे आप अपडेट करोगे तो आपके पास फिर मैसेज आ जाएगा और ये हमारे सारे स्टूडेंट्स हो चुके हैं। इस तरह से आपके सभी स्टूडेंट्स हो जाएंगे और लास्ट में जब भी स्टूडेंट हो जाएंगे तो आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपके सामने फाइनलाइज का एक ऑप्शन दिया गया है। इसे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे जो एक पॉपअप मैसेज आएगा जिसे जिसमें दिया गया होगा प्रमोटेड विद एग्जामिनेशन कितने हैं और नॉट पास कितने हैं, ये सभी डिटेल यहाँ पे दी गई होगी। आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपके पास यहाँ पे प्रोग्रेशन एक्टिविटी जो है all students of class fourth की जो सेक्शन ए का हैज़ बीन सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो चुके हैं। आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अब नीचे यहाँ पे आपको फाइनलाइज का जो है बटन नहीं आ रहा। अब यहाँ पे लिखा गया है the progression activity for the section has been already completed हो चुकी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको सभी क्लासेस का करना होगा। इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आप कर लेंगे। तो चलिए हम आपको सभी क्लासेस का करके दिखाते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे मोस्ट ऑफ द क्लासेस जो हमने यहाँ पे प्रोग्रेशन एक्टिविटीज़ को कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे वापस क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना व्यू समरी देख लेंगे। जो भी हमारी समरी होगी इस तरह से देख सकते हैं। हमने एक क्लास अभी छोड़ी थी, यहाँ पे पेंडिंग शो हो रही है और यहाँ पे सभी क्लासेस को जो है हमने अपडेट कर दिया। यहाँ पे उनका स्टेटस भी शो हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट स्कूल डिटेल्स आपको आ रही है। यहाँ पे जो बच्चे चले गए हैं यहाँ पे हमने टीसी दे दिया उनको। इस तरह से आपको शो हो रहा है और यहाँ पे स्टूडेंट जो सेम स्कूल में पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे मेंशन हो रहा है। तो फ्रेंड्स इसको हम बैक चलते हैं यहाँ पे और देख सकते हैं नीचे यहाँ पे प्रोग्रेशन समरी जो सेक्शन वाइज चेक करनी हो तो यहाँ पे हम चेक करेंगे, आपको दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे हम दिखा रहे हैं आपको। इस तरह से आपको सारी सेक्शन दिखाई देंगी और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारी फाइनलाइज हो चुकी है और डेट और टाइम भी आ चुका है यहाँ पे। इस तरह से आप अगर आप व्यू करना चाहते हैं अपडेट तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें लास्ट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जब भी ये सारी के सारे जो सेक्शंस जो भी हमारी होंगी वो हमारे पास फाइनलाइज हो जाएंगी। उसके बाद जो है आप यहाँ पे फाइनलाइज प्रोग्रेशन पे क्लिक करेंगे और अपने जो डाटा को जो फाइनलाइज कर लें। तो फ्रेंड्स ये पूरी जानकारी थी कि किस तरह से आप अपने बच्चों को जो है प्रमोट कर सकते हैं और अपने प्रोग्रेशन एक्टिविटी को कंप्लीट कर सकते हैं। कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स आपको एक सर्टिफिकेट जनरेट होगा, उसको आप डाउनलोड कर लें, जिससे आप अपने हायर अथॉरिटीज़ को दे सकते हैं कि हमारा यूडाइस प्लस जो है कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये अगर जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। आज के लिए इतना ही था फ्रेंड्स, हम अपनी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Bye bye, take care.